बस्ती में प्रधानमंत्री की इस रैली में उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री yogi adityanath भी मौजूद थे। इसके बाद योगी jaunpur गए। यहां बीजेपी ने कृपा शंकर सिंह को टिकट दिया है। समाजवादी पार्टी पर निशाना साधते हुए yogi adityanath ने कहा कि समाजवादियों को अभी सत्ता नहीं मिली है, फिर भी वो आपस में लड़ रहे हैं और अगर जीत गए तो फिर पता नहीं आगे क्या होगा, और इसीलिए अच्छा यही है कि समाजवादी पार्टी को जिताया ही ना जाए।
फिर एक बार, फिर एक बार, और अब की बार, अब की बार 400 पार। 400 पार की बात होती है बहनों और भाइयों, सबसे जो बुरी स्थिति होती है वो समाजवादी पार्टी की होती है, क्योंकि ये पार्टी तो एक क्षेत्रीय पार्टी है, कुल 60-62 सीटों पर चुनाव लड़ रही है और प्रदेश के बाहर मध्य प्रदेश में इसने खजुराहो में नामांकन किया तो प्रत्याशी अपना नामांकन ही गलत भर दिया और कोई लड़ने के लिए नहीं मिला। और अब तो समाजवादी पार्टी की और कांग्रेस की स्थिति क्या है ये आप देख रहे होंगे। आप सोचो, जब सत्ता से कोसों दूर हैं तब वो अपने नेता का सम्मान नहीं कर पा रहे हैं। रोज भगदड़, रोज अराजकता, रोज मारपीट, आपस में नूरा कुश्ती समाजवादी पार्टी के अंदर आप देख रहे होंगे।